तो hello guys, welcome back to my channel. और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे IDs और classes में डिफरेंस और उनको कैसे यूज़ करते हैं और कैसे ऐड कर सकते हैं किसी भी एलिमेंट को, वो मैं आज आपको इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आप लोगों के साथ चैनल के रिलेटेड कुछ बात करने वाला था कि ये एक तो यार जो आप लोग मेरी वीडियोस देखते हो तो लाइक भी किया करो और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, ठीक है। और दूसरा क्योंकि मैं आप लोगों के साथ बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव चीज़ें लेकर आता रहता हूँ, जैसे कि जो कि आपके सामने भी है स्क्रीन पे, ये देखो, ये क्वेश्चन ऑफ the day, मैं चाहता हूँ इसे आप लोग हर रोज़ अटेम्प्ट करो, ठीक है। अच्छा लगे तो लाइक भी कर दो, ठीक है। अगर आपको ये क्वेश्चन ऑफ the day रोज़ चाहिए तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। बेल आइकन पे क्लिक कर लो, ऑल पे सिलेक्ट कर लो उसको, तो आपको ये जैसे ही आप यूट्यूब ओपन करोगे एवरीडे 6 o'clock, तो आपको ये बिल्कुल आपके सामने स्क्रीन पे मिल जाएगा, ठीक है। और दूसरा, आप अबाउट में जाके देख सकते हो या यहाँ ऊपर भी देख सकते हो, आपको डिस्कॉर्ड लिंक मैंने ऐड कर दिया, जिससे आप लोग मेरा एक डिस्कॉर्ड सर्वर भी ज्वाइन कर सकते हो, जहाँ पर मैं आप लोगों के साथ कुछ कोड फाइल्स शेयर कर दिया करूँगा और कोडिंग के प्रॉब्लम्स भी शेयर कर दूँगा, ठीक है, और उनके सॉल्यूशंस भी, ठीक है। तो अब अपने टॉपिक के ऊपर आ जाते हैं। अपना विजुअल स्टूडियो कोड ओपन कर लो आप, जैसा कि मेरा देख सकते हो मैंने ओपन कर लिया। थोड़ा सा स्क्रीन बड़ी कर लेते हैं। उसके बाद जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में बताया था, आप लोग link rel style sheet href style.css की हेल्प से अपनी एक एक्सटर्नल CSS file link कर सकते हो। तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं वही क्लासेस एंड IDs के बारे में। तो सबसे पहले मैं एक h1 बनाऊंगा। कर आप किसी भी उसके साथ एलिमेंट के साथ कर सकते हो, पर मैं आपको इसे h1 के साथ करके दिखाऊंगा, ठीक है। इसके बाद मैं यहाँ पर लिखूंगा सब्सक्राइब, ठीक है। क्यों, सॉरी, यहाँ पर मैं लिखूंगा सब्सक्राइब, जो कि आप लोग करते नहीं हो, ठीक है। ठीक है, इसको कर लिया मैंने सेव। और अब अगर मैं इसको लाइव सर्वर में ओपन करूं और आपको दिखाऊं तो ये कुछ, ये देखो, जैसे आप लोग मेरी स्क्रीन पे देख सकते हो, ये प्रिंट हो चुका है सब्सक्राइब h1 में। इसका कलर आप लोग नोट कर लो, ब्लैक है, ठीक है। और अब मैं यहाँ पर जाता हूँ और इसको मैं यहाँ पर h1 की हेल्प से अगर स्टाइल करूँ तो यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया, सबसे पहले क्या लिखना होता है, हम कौन से एलिमेंट को स्टाइल करना चाहते हैं, फिर आते हैं हमारे करली ब्रैकेट्स, फिर आता है हमारा CSS की प्रॉपर्टी जिसको हम स्टाइल करना चाहते हैं, वो होगा हमारा कलर, ठीक है।
और जैसे आप देख लो #000 से हटा के मैं इसको कर दूंगा यहाँ से वाइट या वीट कलर कर देते हैं, ठीक है। इसको सेव कर लेते हैं और अब जैसा कि आप देख सकते हो थोड़ा वाइटिश से कलर का हो गया, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगा, अब मैं यहाँ पर इसको एक क्लास ऐड कर दूंगा। किसको? H1 को। H1 के लिए एक क्लास को ऐड करेंगे, क्लास, ठीक है। क्लास को मैं क्या लिख दूंगा, H। अब मैं इसको कर लेता हूँ सेव। अब यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, क्लास को लिखने के लिए आप यूज़ करते हो डॉट, तो लिख दो डॉट एच और फिर यहाँ पर लिखना है कलर। क्या लिखना है? कलर। फिर आ जाएगा आपके पास कलर। यहाँ पे कलर में आप यहाँ पर डाल दो नीचे ये ब्लू। इसके बाद कर दो इसे सेव। अब मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं तो कलर हो जाएगा ब्लू। क्यों? क्योंकि इसमें क्लास डोमिनेंट है। क्या है? क्लास डोमिनेंट है, ठीक है। अगर अब मैं आपको दिखाता हूँ आईडी का कमाल, जाओ यहाँ पे दोबारा से यहाँ पर इसके साथ एक आईडी ऐड कर दो, आईडी को रख दो आप हेडिंग, ठीक है, हेडिंग, और इसको कर दो। तो गाइस जाओ अपने स्टाइल्स में और यहाँ पर जैसे कि हमने हेडिंग एक आईडी ऐड कर ली है, यहाँ पर हेडिंग को डिनोट करने के लिए आप यूज करते हो हैशटैग, सॉरी यहाँ पे यूज करते हो ओहो हैशटैग, ठीक है। यहाँ पे लिख दो आप हेडिंग, ठीक है। हेडिंग में कर्ली ब्रैकेट्स डाल के लिख दो फिर से कलर, ठीक है। कलर लिखने के बाद आप लिख दो यहाँ पे रेड, कर लो इसको सेव। अब आपको मैं दिखाने वाला हूँ एक मैजिक, ये देख लो, अब ये हो गया है रेड। क्यों? कौन ज़्यादा इसमें स्पेसिफिक है, कौन ज़्यादा डोमिनेंट है? वो है आईडी। आईडी जो हम ऐड करते हैं वो इसमें ज़्यादा है डोमिनेंट, ठीक है। इसके बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो में बात करूंगा, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो का यही टॉपिक है जिसके अंदर मैं कैस्केड के बारे में बात करने वाला हूँ, ठीक है। तो मैंने आपको अब आईडी और उसके बारे में डिफरेंस जो था कि आईडी एक पर्टिकुलर एलिमेंट को लगा सकते हो, ठीक है, पूरे HTML web page में एक को लगा सकते हो। हेडिंग सॉरी क्लास आप जितनी मर्जी उसको लगा दो एलिमेंट्स को, और जितनी मर्जी बार लगा दो, ठीक है। तो आईडी और क्लास में यही डिफरेंस है। आईडी एक पर्टिकुलर टैग को लगा सकते हो, एलिमेंट को लगा सकते हो, और एक ही वेब पेज में एक हो सकता है, ठीक है। ये क्लास और आईडी में डिफरेंस है। और ये भी पता लग गया हमें डोमिनेंट कौन है, वो है आईडी, ठीक है। गाइस आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Thank you and bye bye.